और एक बड़ी खबर इस वकत आपको बता देते हैं और अब इस वताथ से जूड़ी हुई बड़ी खबर है यह अगले हफ़ते हो सकती है इस पर चर्चा लोगसभा में विपक्ष अवश्वाथ प्रस्ताव लाया है उसकी चर्चा को लोगसभा स्पीकर की तरफ से मनजूरी मीभिल भी मिल गई है और अब ये बड़ी खबर कि अगले हफते इस पर चर्चा संभव है बड़ी खबर ये बड़ी अपडेट विपक्ष प्रस्तावले कराया उस नोटिस को लोगसबाद ज्यक्षनिस विकार किया उन्होंने कहा कि सभी दलों के नेताओं से बात करके वो व करकार के खिलाब अविश्वास प्रस्ताव जो विपक्ष लेकर आया है उस पर चर्चा हो सकती है ये बड़ी जानकारी इस वक्त एबी पी न्यूज आपको दे रहा है अगले हपते चर्चा मुम्किन अंकित गुपता हमारे समवाद दाता इस खबर पर और ज्यादा जानक अंकित क्या जानकारी मिल रही आपको के चर्चा की जाती है इसके लिए बिजनस एडवाइजरी कमिटी होती है जिसमें ये ये तही कह जाता है कि अगर कोई ये प्रस्ताव आया है जैसे इस मामले में आविश्वास प्रस्ताव आया है तो उस पर चर्चा के लिए कितना वक्त दिया जाए किस पार्टी को कितना वक्त मिलेगा ये तमाम पहलू होते हैं जिन पर बैठक होती है जिन पर रनीती बनती है और उसके बाद में चर्चा होती है और उसकी को ध्यान में रखते हुए ये मुम्किन है कि ये जो चर्चा है ये अगले हफ्ते की जाए और उसमें ये तैय हो जाएगा तब तक कि किसको प्रस्ताव पर चर्चा के लिए कितना वक्त निर्धारिस किया जाएगा ठीक आप नजर बना कर रखेगा फिलाल आपका शुक्रिया इस खबर के लिए तो देखिए अब श्वास प्रस्ताव जिस पर चर्चा की मंजूरी मिल चुकी हो और अब संभवर की अगले हफ्ते इस पत्रकारता कोई emotion नहीं है ना अपना कोई ग्यान देना है और ना कोई विचार थोपना है पत्रकारता क्या है पत्रकारता का मतलब है सही जानकारी कठा करना और तत्थे बताना पत्रकारता आज जितने महत्वपूर्ण दौर में है शायद पहले नहीं थी इस दौर से निक जगविंदर पठियाल के साथ देखिये पब्लिक इंट्रेस्ट 17 जुलाई से सोबवार से शुक्वार रात 9 बजे सिर्फ एबीपी न्यूज पर एबीपी न्यूज आपको रखे आगे